Hello students, today I'm going to teach you the first lesson of Moments, The Lost Child, completely in Hindi so that you can understand the story easily and you can answer the question if it comes in examination. Okay, so let's begin our आज हम पढ़ेंगे the lost child. ये पहला लेसन है बी हाइव का class 9 के लिए। एक बैकग्राउंड देख लेते हैं। A child goes to a fair with his parents. एक लड़का अपने वालिदैन के साथ यानी माता पिता के साथ मेला जाता है। He is happy and excited. वो बहुत खुश रहता, खुश होता है, बहुत खुश दिखता है। And wants the sweets and toys, और चाहता है मिठाइयाँ और खिलौने डिस्प्लेड देयर, जो वहाँ पर उसको नज़र आती हैं। But his parents don't buy them, लेकिन उसके माता पिता उसके लिए ख़रीदते नहीं हैं, उसको खिलौनों को नहीं ख़रीदते उसके लिए। तो why then does he refuse, क्यों वह फिर इनकार करता है? When someone else offer them to him, जब कोई दूसरा उसको ख़रीद कर देता है तो वो इनकार क्यों करता है? ये सवाल है, आप इसका जवाब देंगे। अभी पहले स्टोरी समझ लें, इसके बाद। It was the festival of spring, मौसम बहार, बहार का मौसम है और त्योहारों का ज़माना है। ये महा-, मौसम जो चल रहा है, जब ये बहार का मौसम है, स्प्रिंग टाइम है और त्यौहार ये फेस्टिवल शुरू होने वाले हैं। From the wintry shades of narrow lanes and alleys emerged a gaily clad humanity. From the wintry shade यानी कि सर्दी के आसार दिख रहे हैं, सुबह थोड़ी ठंडक हो रही है, अभी ठंडक का ज़माना नहीं आया, ठंडक आने वाली है, लेकिन ठंडक के आसार हैं। और पतली गली, नैरो मतलब पतली, लेन्स बने गलियाँ और एलीज बने भी गलियाँ रहे, ठीक है। तो गलियों से, पतली पतली गलियों से इमर्ज्ड क्या हो रहा है, निकल रहे हैं लोग। और गेली क्लैड ह्यूमैनिटी, इंसान जो खूबसूरत अच्छे कपड़े पहने हुए हैं वो सब गलियों से निकल रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? मेला। सब वॉक्ड, कुछ टहल रहे हैं, कुछ चल कर जा रहे हैं। सब रोड ऑन हॉर्सेस, कुछ घोड़े पर सवार होकर जा रहे हैं। अदर साइड कुछ बैठ करके जा रहे हैं, किसमें? Being carried in bamboo and bullock carts, बांस के बने हुए बुलॉक कार्ट्स में जा रहे हैं, ठीक है। One little boy ran between his father's leg, एक छोटा बच्चा अपने माँ बाप के साथ, अपने फादर के साथ जो है दौड़ा हुआ जा रहा था। Brimming over with life and laughter, बहुत ही खुश व खुर्रम। देखिए बच्चा है मेले में जा रहा है। कम चाइल्ड कम, आओ बेटे आओ। कॉल्ड हिज पेरेंट्स, उसके माता पिता, उसके वालिदैन उसको बुलाते हैं। एज ही लैग्ड बिहाइंड, क्यों बुलाते हैं? क्योंकि वो पीछे रह जाता है। अच्छा, क्यों पीछे रह जाता है? Fascinated by the toys in the shops that line the way, वो उन खिलौनों को देखकर आकर्षित होता है जो खिलौने दुकानों में दिख रहे होते हैं, जो लाइन से लगे होते हैं, ठीक है। He hurried towards his parents, फिर वो दौड़ता हुआ अपने वालिदैन के पास जाता है। His feet obedient to their call, उसके पैर उसके माँ उसके उनके कॉल का फर्मा बरदार होता है, जैसे ही वो बुलाते हैं वो भागा चला जाता है। His eyes still lingering on the receding toys, उसका उसकी आंखें अभी भी उस पीछे जाते हुए खिलौनों पर लगी हुई हैं। As he came to where they had stopped, और जब वो पहुंच जाता है जहाँ पर उसके माँ बाप खड़े होकर उसका इंतज़ार करते हैं, वेट फॉर हिम, उसका इंतज़ार करते हैं। He could not suppress the desire, वो अपनी इस ख्वाहिश को दबा नहीं पाता, ऑफ his heart, जो उसके दिल में पैदा होती है। Even though he well know the old, हालांकि वो जानता है, अच्छी तरह जानता है कि वही ओल्ड एंड कोल्ड स्टेयर, वही ठंडक भरी आंखों में, आंखों में सर्दी, ऑफ रिफ्यूज़ल, इनकार वाला एक असर उनकी आंखों में झलक रहा है। इनकी आंखों में, उसके वालिद के आंखों में झलक रहा है कि इनकार कर देंगे अभी, फिर भी वो अपनी ख्वाहिश जाहिर करता है। क्या बोलता है? Want that toy, मुझे वो खिलौना चाहिए। ही प्लीडेड, वो रिक्वेस्ट करता है। His father looked at him red eyed, उसके वालिद उसको जो है गुस्से से देखते हैं। In his familiar tyrant ways, उसे ज़ालिमाना तरीके से, जिस तरह गुस्से में उस तरह जैसे देखते हैं आमतौर पर। His mother, उसकी माँ, melted by the free spirit of the day, उसकी माँ जो आज के दिन थोड़ा सा खुश है, वो टेंडर, नरम है, उसके साथ नरमी का मामला करती है। And giving him her finger to hold, उसको अपनी उंगली देती है उसको पकड़ने के लिए। सेड, कहती है, लुक चाइल्ड, देखो बेटे, what is before you, कि तुम्हारे आगे क्या चीज़ है। It was a flowering mustard field, अब ये जो उसको सामने नज़र आता है वो मस्टर्ड का फील्ड नज़र आता है, सरसों का खेत नज़र आता है जो फूल से लदे होते हैं। आप देखेंगे, जिसकी आपने अगर देखा होगा, उम्मीद है कि गांव देहात में रहने वाले देखते ही होंगे। बहुत ही खूबसूरत मंज़र होता है जब आदमी सरसों के खेत को देखता है जिससे फूल लदे होते हैं। पैल लाइक मेल्टिंग गोल्ड, हर जगह पीले, जैसे कि मानो कि पिघला हुआ सोसा है, पिघला हुआ सोना हो। As it swept across miles and miles of even land, जब वो मीलों दूरी तक जो है फैले हुए हों तो ऐसा लगता है कि मानो कि पिघला हुआ सोना उनकी आंखों के सामने है, बिल्कुल सारा का सारा पीला और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही attractive. A group of dragonflies were bustling about on the on their gaudy purple wings. एक झुंड है ड्रैगन फ्लाइज का, वो तितली होती है, आपने देखा होगा, जिसके पंख, उसके जिसकी पूंछ होती है, अपने लंबे पूंछ होते हैं, आपने बचपन में पकड़ा भी होगा। तो वो तितली जिसको ड्रैगन फ्लाई कहते हैं, वो उनका एक ग्रुप है जो बसलिंग यानी मूव, एक्टिवली मूव कर रहे हैं यहाँ वहाँ। गॉडी माने भड़कीले, पर्पल विंग्स के साथ, अपने पर्पल विंग के साथ वो घूम रहे हैं। Intercepting the flight of a lone black bee, वो रुकावट पैदा कर रहे हैं उड़ने में एक काली शहद की मक्खी को, या बटरफ्लाई जो तितली है उसको In search of sweetness from the flowers, जो तलाश कर रही है मिठास रस फूलों का, उसको उड़ने में ये लोग रुकावट पैदा कर रहे हैं। The child could the child followed them in the air with his gaze. लड़का उनको अपनी आँखों से ही पीछा करता है हवाओं में ही। Till one of them would sit still its wings, और जब एक उनमें से अपने पंख को रोक देता है एंड रेस्ट और बैठ जाता है। And he would try to catch it, और वो उसको पकड़ने की कोशिश करता है। But it would go fluttering flapping up in the air, लेकिन वो फड़फड़ाता हुआ हवा में उड़ जाता है। When he had almost caught it in his hands, जबकि वो अपने हाथों में उसको पकड़ ही चुका होता है, उससे पहले ही वो फड़फड़ा कर उड़ जाता है। Then his mother gave a cautionary call, फिर उसकी माँ उसको जो है एक धमकी वाली आवाज़ में बुलाती है। Come child come, warning call देती है। कॉशनरी मतलब warning call. Come child come, come on the footpath, footpath पे आ जाओ, है ना। He ran towards his parents gaily and walked abreast of them. वो तेज अपने माँ बाप के साथ जो है खुशी खुशी दौड़ता हुआ जाता है और उनके साथ वॉक्ड अब्रेस्ट मतलब उनके साथ चलता है, साइड बाय साइड उनके बगल में ही उनके साथ चलता है। फॉर अ वाइल, कुछ देर के लिए। Being however soon left behind, लेकिन फिर भी जो है वो पीछे जल्द ही पीछे रह जाता है। क्यों पीछे रह जाता है? Attracted by the little insects, कि वो आकर्षित होता है छोटे छोटे कीड़ों को देख करके, है ना, महू हो जाता है, खींचा चला जाता है छोटे कीड़ों को देख करके। एंड वॉर्म्स, मकोड़ों को देख करके। Along the footpath that was teeming out from their hiding places to enjoy the sunshine, उन कीड़े मकोड़ों को देख करके जो अपने बिल से जो है निकलते हैं फुटपाथ पर ही, बहुत सारे कीड़े मकोड़े अपने बिलों से बाहर आते हैं ताकि वो सूरज का मज़ा ले पाएँ, तब वो उसको देखने लग जाता है और फिर पीछे रह जाता है। कम चाइल्ड कम, बेटे आ जाओ, इधर आ जाओ, ठीक है, उसके माँ बाप बुलाते हैं। His parents called from the shade of a grove where they had seated themselves on the edge of the wall. तो उनके वालिदैन, उसके वालिदैन बुलाते हैं उसको एक शेड से, shade of a grove. Grove माने होता है छोटा सा बागीचा जिसमें वुडी प्लांट बोलते हैं, जिसमें लकड़ी वाला पेड़ हो, यानी कि आम वाम का पेड़ होगा, तो उस पेड़ के साए में बैठते हैं और वहीं से उसको बुलाते हैं और ये बच्चा जो है उनकी तरफ दौड़ा हुआ आता है। ही रैन टुवर्ड्स देम, वो उनकी तरफ दौड़ा हुआ चला जाता है। A shower of young flowers fell upon, uh, upon the child as he entered the grove. जैसे वो उस बागीचे में दाखिल होता है वहाँ पर उसके ऊपर जो है पंखड़ियों की बारिश होती है। पंखड़ियाँ समझते ना, फूलों की पंखड़ियाँ, तो वो उस पर गिरते हैं। एंड फॉरगेटिंग हिज पेरेंट्स, वो अपने माँ बाप को भूल जाता है। He began to gather the raining petals in his hands, वो बरसते हुए पंखड़ियों को अपने हाथ में जमा करना शुरू कर देता है। बट लो, लेकिन लो, he heard the cooing of doves and ran towards his parents shouting, और उसी वक्त वो सुनता है फाख्ते की चिल्लाने की आवाज़ को, और फिर वो दौड़ा हुआ अपने वालिदैन के पास जाता है, चिल्लाता है, द डव द डव, फाख्ता फाख्ता, है ना।
The raining petal drop from his forgotten hands, और उस वक्त उसके हाथों से वो फूल की पंखुड़ियाँ गिर जाती हैं। Come child come, they call to the child, वो बच्चे को बुलाते हैं। Who had now gone running in wild capers round the banyan tree. अब वो जो है लड़का फिर उसके माँ बाप आगे बढ़ते हैं और फिर ये पीछे रह जाता है जो बनियान ट्री के चारों तरफ घूमता है कैपस की तरह, यानी कि एक पैर उठाकर घोड़े जैसा आपने देखा होगा कॉल्ट वगैरह जो है घोड़े का बच्चा जैसा एक पैर उठाकर हम जैसे स्कीपिंग करते हैं ना, स्पीकिंग स्कीपिंग के अंदाज पर वो लड़का दौड़ता है गोल गोल उस बनियान ट्री के, बनियान माने होता है बरगद के पेड़ के चारों तरफ। And gathering him up took the narrow, और उसके बाद उसको ले लेते हैं, उसको बुला लेते हैं, फिर वो चला जाता है उनके पास। गैदरिंग हिम अप मतलब उसको अपने पास बुला लेते हैं उसके माँ बाप। एंड टुक द नैरो, और फिर पकड़ते हैं वो पतला वाइंडिंग फुटपाथ, टेढ़ा मेढ़ा फुटपाथ माने पगडंडी, ठीक है, पतली पगडंडी जो टेढ़ी मेढ़ी है उसको पकड़ करके जाते हैं। Which led to the fair, जो रास्ता जाता है कहाँ, मेले की तरफ। थ्रू द मस्टर्ड फील्ड्स, उस मस्टर्ड फील्ड से होकर ही वो रास्ता जाता है, ठीक है। आई होप कि समझ में आया। As they near the village, जैसे वो गांव के करीब पहुंचते, the child could see many other footpaths full of throngs, तो बच्चा देख सकता है कि बहुत सारे फुटपाथ हैं जो भीड़ भाड़ हैं, यानी कि लोगों से भरे हुए हैं, क्राउडी है। कवर्जिंग टू द वर्लपूल, ऐसा मानो कि कोई वर्लपूल की तरह हर डायरेक्शन से आकर वहीं जा रहे हैं मेले की तरफ, हर डायरेक्शन से आ रहे हैं और कहाँ जा रहे हैं, मेले की तरफ। आपने वर्लपूल देखा होगा, हर तरफ से पानी आकर के कहाँ जाता, भंवर में जाता। तो खैर उसी तरह जो है ये भी एक एग्जाम्पल दिया उन्होंने कि ऐसा कवर्जिंग मतलब है कमिंग फ्रॉम ऑल डायरेक्शंस, हर डायरेक्शन से वो आ रहे हैं और वर्लपूल की शक्ल में वो फेयर के अंदर, मेले के अंदर जा रहे हैं। And felt at once repelled and fascinated by the confusion of the world he was entering, और फिर फेल्ट एट वंस रिपेल्ड, और फिर वो जो है हल्का सा पुश, धक्का मुक्की महसूस करता है। And fascinated, attracted by the confusion of the world he was entering, और वो जो है वहाँ पर ऐसे कंफ्यूज वर्ल्ड में पहुँचता है जहाँ पर उसके दरवाजे पर पहुँचता है जब कंफ्यूजिंग वर्ल्ड है, यानी कि भूल भुलैया है, और वहाँ पर जो है सब तरफ जो है बिखरा, मतलब मेला ही मेला, तमाशा ही तमाशा है ना, पूरे भरा हुआ पूरा मैदान, ठीक है, ये है उसका मामला। आगे देखते हैं, स्वीट मीट सेलर हॉक्ड, एक स्वीट मीट सेलर मतलब एक मिठाई वाला चिल्ला रहा था, गुलाब जामुन, रसगुल्ले, बर्फ़ी, जलेबी, ये आवाज़ लगा रहा था। At the corner of the entrance, और जैसे ही दाखिल यानी कि गेट के कॉर्नर में ही, एंट्रेंस माने गेट हो गया यहाँ पर, at the corner of the entrance, जैसे ही वो दाखिल हुआ उसके कोने में ही a crowd pressed round his counter, और एक भीड़ जो है दबी खचाखच भरी हुई है उसके काउंटर के पास। At the foot of an architecture of many coloured sweets, कहाँ पर, और उसके सामने ही जो है बहुत सारी मिठाइयों का जो है एक स्ट्रक्चर बना हुआ है पिरामिड शक्ल में, मिठाइयाँ का अंबार लगा हुआ है, वहाँ पर सब भीड़ लगी हुई है लोगों की। Decorated with leaves of silver and gold, और वो मिठाइयाँ जो है ढकी, उम, डेकोरेटेड हैं, सजाई गई हैं सोने और चांदी के पत्तियों से, ठीक है। The child stared open eyed, लड़का अपनी आँखों से देखता है, his mouth watered for the barfi, उसकी मुँह में पानी आ जाता है बर्फ़ी को देख करके। That was his favourite sweet, जो उसका पसंदीदा स्वीट होता है, मिठाई होती है। और वो कहता है I want that barfi, मुझे वो बर्फ़ी चाहिए। स्लोली मरमर्ड, वो थोड़ा सा फुसफुसाता है, बड़बड़ाता है, बट ही हाफ न्यू, लेकिन उसको आधा यकीन होता है, as he begged at his plea, जबकि वो गिड़गिड़ाता है, उसको पता भी होता है कि उसकी प्ली माने request would not be heeded, सुनी नहीं जाएगी, because his parents would say, क्योंकि उसके वालिदैन उससे कहेंगे he was greedy, कि वो लालची है। So without waiting for an answer he moved on, इसलिए बगैर रुके हुए जवाब का इंतज़ार किए हुए वो आगे बढ़ जाता है। अ फ्लावर सेलर हॉक्ड, एक फूल वाला जो है आवाज़ लगाता है, a garland of gulmohar, a garland of gulmohar, गुलमोहर की माला ले लो, है ना, गुलमोहर की माला ले लो, ये आवाज़ लगाता है। The child seemed irresistible drawn, लड़का जो है बहुत बेताबी से उसकी तरफ खींचा चला जाता है। He went towards the basket, वो बास्केट की तरफ पहुंचता है, where the flowers lay heaped, जहाँ पर फूल का जो अंबार लगा था, एंड हाफ मरमर्ड, और फिर आधे फुसफुसाते हुए अल्फाज में, बड़बड़ाते अंदाज में, I want that garland, मुझे वो माला चाहिए। But he well knew his parents would refuse to buy him, लेकिन उसको अच्छी तरह पता था कि उसके वालिदैन उसको इसको ख़रीदने से इनकार कर देंगे। Those flowers because, उन फूलों को, क्योंकि they would say, वो कहेंगे that they were cheap, कि ये सब बहुत सस्ते हैं, जाने दो उनको और अच्छे नहीं हैं। So without waiting for an answer, इसलिए बगैर किसी इंतज़ार किए हुए जवाब का, ही मूव्ड ऑन, वो आगे बढ़ गया। A man stood holding a pole, एक आदमी एक डंडा लिए हुए, एक पोल लिए हुए खड़ा था, with yellow, red, green and purple balloons flying from it, जिसमें लाल, हरे, पर्पल और बल-, रंग के बलून जो है, हर तरह के रंग के बलून उसमें बंधे हुए थे और उड़ रहे थे। The child was simply carried away by the rainbow glory of the silken color. वो लड़का बिल्कुल जो है उसके कलर को देख करके उसकी तरफ खींचा चला गया। रेनबो ग्लोरी मैंने सतरंगी कलर को देख करके, बहुत अट्रैक्टेड कलर को देखकर उसकी तरफ अट्रैक्ट हुआ, वहाँ गया। And he was filled with an overwhelming desire, और वो बहुत ज़्यादा, अ, ओवरवेलमिंग मतलब डीप फुल ऑफ डिज़ायर है ना, बहुत बड़ी उमंग और चाहत से उसने टू पॉसेस देम ऑल, वो चाहता था कि वो सारी चीज़ें वो सब ले ले। But he well knew that, लेकिन उसको पता था अच्छी तरह से, his parents would never buy him, कि उसके वालिदैन उसके लिए इसको नहीं ख़रीदेंगे, द बलून्स को नहीं ख़रीदेंगे, because they would say, क्योंकि वो कहेंगे he was too old to play with the with such toys, कि वो इतना बड़ा हो गया है कि वो इन खिलौनों के साथ खेलने के लायक नहीं है। So he walked on further, इसलिए वो आगे फार्दर और आगे गया।
A snake charmer stood playing a flute, एक सपेरा, एक सपेरा जो है अपना बीन बजा रहा था टू अ स्नैक, एक सांप के सामने, which coiled itself in a basket, जो अपने को लपेटे हुए था एक टो, टोकरी के अंदर, जिसकी पूंछ कॉयल मतलब होते हैं गोल गोल शकल में लिपटी हुई थी टोकरी के अंदर। इट्स हेड रेज्ड, उसका सर जो है उभरा हुआ था, इन अ ग्रेसफुल बेंड, बहुत ही बेहतरीन शानदार अंदाज से मुड़ा हुआ था, like the neck of a swan, यानी कि उसका जो फन ऐसा खूबसूरत लग रहा था, जैसा ऐसा लग रहा था जैसे को मानो के बगुला का गर्दन हो, बगुले की गर्दन के जैसा उसका जो फन था। While the music stole into the invisible ears like the gentle rippling of an invisible waterfall, और वो म्यूज़िक जो है बिल्कुल जो है स्टोल इनटू मतलब जा stole into its win. So music क्या कर रहे थे, stole into its invisible ears, उसके ना दिखने वाले कान को ऐसा मूव कर रहे थे, टू गेट इनटू मतलब इसको क्या बोलते हैं, अट्रैक्ट करना बोलते हैं। जैसे मानो कि वो ऐसा उसको सुन के ऐसा खो रहा था, ऐसा मूव कर रहा था, जो मानो जैसे जेंटल रिपलिंग, हल्का सा जो है एक लहर इनविजिबल वाटरफॉल के अंदर हो, जैसे कि वाटरफॉल आपने झरना देखा होगा जो इनविजिबल मतलब यहाँ पर जो है ऐसा झरना जो गिर रहा है और वो लहरा रहा है, तो वो भी जो है बीन के साथ नाच रहा था और अपने फन को वही झूम रहा था। The child went towards the snake charmer, लड़का जो है वो सपेरे के पास जाता है, but knowing his parents had forbidden, फिर उसको याद आता है, लेकिन याद आता है कि उसके वालिदैन ने मना किया था उसको to hear such coarse music, ऐसे घटिया म्यूजिक सुनने से मना किया था। As the snake charmer played, जो कि स्नैक चार्मर बजा रहा था। The proceeded, he proceeded farther, वो और आगे बढ़ जाता है। There was a round about, वहाँ पर उसको एक राउंड अबाउट यानी कि गोल गोल झूला नज़र आता है। राउंड अबाउट आपको दिखाता हूँ कैसा होता है। देखिए ये जो झूला दिख रहा है आपको, ये सब झूले जो दिख रहे हैं आपको, घोड़ा बना है, इसको राउंड अबाउट कहते हैं, ठीक है। सब झूले हैं, घोड़ा बनाना इस पे, इसको इस तरह देखते हैं, दिख रहे हैं इस पे लोग बैठे हुए हैं और घोड़ा है, इसको राउंड अबाउट कहते हैं। इसी तरह के झूले को कहते हैं राउंड अबाउट। ये भी दिख रहा है आपको, ये और देखिएगा आपको क्लियर दिखेगा यहाँ से, ठीक है। ये सब झूले हैं, ये घूमते रहेंगे, ये चक्का पूरा घूमेगा, तो इसके साथ इसको बोलते हैं झूला राउंड अबाउट, ठीक है। I hope समझ में आ गया आपको।
So there was a round about, ये राउंड अबाउट याद समझ में आ गया, राउंड अबाउट था वहाँ पर, इन फुल स्विंग जो पूरी तरह से घूम रहा था। मेन वुमेन एंड चिल्ड्रेन, बच्चे, आदमी, मर्द, औरत और बच्चे, carried away in a whirling motion, गोल गोल घूम रहे थे, चक्कर में घूम रहे थे, ठीक है। Shrieked and carried with dizzy laughter, उस चक्कर के साथ जो है चिल्ला रहे थे और चीख रहे थे, हंस हंस भी रहे थे, डिजी लाफ्टर, ठीक है। The child watched them intently, लड़का उनको बहुत गौर से देखता है। And then he made a bold request, और एक बहुत ज़ोरदार रिक्वेस्ट करता है। I want to go on the round about, मैं भी घूमना चाहता हूँ, मैं भी झूलना चाहता हूँ राउंड अबाउट पर। प्लीज़ फादर मदर, मेहरबानी करके अम्मी अब्बू मुझे जो है वो झूलने दीजिए, ठीक है। फिर लेकिन जो है देयर वाज नो रिप्लाई, लेकिन कोई जवाब नहीं आता। He turned to look at his parents, वो अपने वालदेन को खोजने के लिए मुड़ता है। दे वर नॉट देयर, वो वहाँ पर नहीं होते। अहेड ऑफ हिम, ना उसके सामने, आम, उसके आगे भी नहीं होते। He turned to look on either side, वो इधर दाएं बाईं तरफ अपना देखता है, दाएं बाएं तरफ, ठीक है, तो उधर भी नहीं होते। दे वर नॉट देयर, वहाँ पर भी नहीं होते। ही लुक्ड बिहाइंड, वो पीछे देखता है। There were no sign of them, ना ही वो पीछे होते हैं। A full deep cry rose within his dry throat, उसके सूखे हुए गले से एक बहुत तेज़ रोने की आवाज़ उभरती है। And within a sudden jerk, और एक झटके के साथ ऑफ हिज बॉडी, उसके जिस्म से, he ran from where he stood, वो दौड़ा भागा जाता जहाँ वो खड़ा था। क्राइंग इन रियल फियर, और बहुत सचमुच के डर से वो चिल्ला रहा था। Mother mother father, tears rolled down from his eyes, आंखों आंसू आंसू आंखों से गिर रहे थे। हॉट एंड फियर्स, जो गर्म थे और डरे हुए थे, ख़तरनाक थे यहाँ पर, मतलब यहाँ पर गर्म थे। His flushed face was convulsed with fear, उसका सुर्ख चेहरा बिल्कुल डर से कांप रहा था। पैनिक स्ट्राइकन, बिल्कुल डरा हुआ था, ठीक है, घबराया हुआ था। He ran to one side first, पहले वो एक तरफ गया, देन टू द अदर, फिर दूसरी तरफ गया। Hither and thither in all direction, इधर उधर और हर डायरेक्शन वो गया। Knowing not where to go, ये भी पता नहीं था कि वो किधर जाए। मदर फादर, ये आवाज़ लगा रहा था। ही वेल्ड, वो आवाज़ लगाता जा रहा था। His yellow turban came untied, उसकी पीली पगड़ी खुल चुकी थी। एंड हिज क्लॉथ्स, उसका कपड़ा बिकेम मडी, गर्द से भर चुका था। Having run to and fro, आगे पीछे दौड़ने की वजह से, in a rage of running for a while, बहुत तेज़ दौड़ने की वजह से कुछ देर तक ही स्टूड डिफीटेड, वो थक गया। He cry suppressed into sobs, उसकी उसकी चीख, उसकी पुकार, रोने की आवाज़ अब सिसकियों में बदल गई। अ लिटिल डिस्टेंस, कुछ दूर पर, ऑन द ग्रीन ग्रास, हरे घास वहाँ था। ही कुड सी, वो देख सकता था, थ्रू हिज फिल्मी आइज, अपनी उन आँखों से जिसमें आंसू भरे थे। मेन एंड वुमेन टॉकिंग, कि वहाँ पे मर्द औरतें खड़े के बातें कर रहे हैं। He try to look intently, वो गौर से उनको देखता है। Among the patches of bright yellow clothes, उनके पीले चमकदार कपड़ों को देखता है। But there was no sign of his father, लेकिन कोई साइन नहीं होता है उसके फादर का एंड मदर का। अमोंग दीज पीपल, उन लोगों में उनके माँ बाप, उसके माँ बाप नहीं होते। Who seem to laugh and talk just for the sake of laughing and talking, जो लोग वहाँ पर खड़े थे वो हंस रहे थे और बातें कर रहे थे, जैसा मानो उनको हंसने और बोलने के तो कोई काम ही नहीं था। He ran quickly again, वो फिर वहाँ से जो है तेज़ तेज़ी से भागता है। This time to a shrine to which people seem to be crowding. वो अब इस बार जो है एक मंदिर की तरफ जाता है, मज़ार की तरफ। श्राइन माने मज़ार हो सकता है, ठीक है, या मंदिर होगा। इसमें जो है श्राइन मतलब उनके साईं बाबा के मज़ार भी होते हैं, ऐसा बोलते हैं ना, मंदिर वगैरह को भी बोलते हैं। तो श्राइन की तरफ गए, भागा गया, जहाँ पर सीम टू बी क्राउडिंग, बहुत भीड़ नज़र वहाँ पर नज़र आई थी। Every little inch of space here was congested with men, यहाँ पर हर इंच जो है, हर जगह जो है आदमियों से खचाखच भरा था। But he ran through people's leg, लेकिन वो लोगों के पैरों से होकर दौड़ा दौड़ा चला जा रहा था। हिज लिटिल सॉब लिंगरिंग, और अभी भी वो सिसकी ले रहा था। मदर, फादर, अम्मा, अब्बा। Near the entrance to the temple, वो जब टेंपल के दरवाजे पर पहुंचता है, एंट्रेंस माने दरवाज़ा। However the crowd become very thick, अब जो है वहाँ भीड़ काफ़ी घनी हो जाती है। मेन जॉसल्ड ईच अदर, लोग एक दूसरे को धक्का मुक्की करते हैं। हैवी मेन, भारी भारी लोग, विथ फ्लैशिंग, चमकदार, मर्डरस आइज, कातिलाना आँखों के साथ, and heavy soldiers, hefty soldiers, और भारी बड़े बड़े कंधों वाले, ये मतलब उनको बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सन लोग जो थे वहाँ पर खड़े थे। The poor child struggle to thrust away, वो बेचारा लड़का कोशिश कर रहा था एक रास्ता निकालने की, रास्ते घुसने की, बिटवीन देयर फीट, उनके कदमों से, उनके पैरों से, but knocked to and fro, लेकिन वो टकरा जाता है, गिर जाता है, आगे पीछे वो धक्का मुक्की में गिर जाता है। बाय देयर ब्रूटल मूवमेंट, क्योंकि वो बहुत तेज़ी से, बहुत जालिमा अंदाज, जालिम वाले अंदाज से, यानी कि बहुत ज़्यादा रश है और लोग इधर उधर पैर रख रहे हैं, कुचल रहे हैं, तो वो जो है इधर उधर कुचला जा रहा था। He might have been trampled under foot, वो पैरों के नीचे कुचला जाता। Had he not shrieked at the highest pitch of his voice, अगर वो अपने आवाज़ को तेज़ अंदाज से न चीख कर बोलाता तब वो कुचला जाता। मदर, फादर, अम्मी, अब्बू। A man in the surging crowd, उस भीड़ भाड़ के भीड़ भाड़ में एक आदमी हर्ड हिज क्राई, उसकी आवाज़ को सुन लेता है, उसके रोने की आवाज़ को सुनता है, स्टूपिंग विथ ग्रेट डिफ़िकल्टी, और झुकता है बहुत मुश्किल से, lifted him up in his arms, और बहुत ही मुश्किल से उसको ऊपर अपने कंधों में उठा लेता है।
और फिर पूछता है how did you get here child, बच्चे तुम यहाँ कैसे पहुँचे? Whose baby you are, किसके बेटे हो तुम? The man asked as he steered clear the mass, वो आदमी पूछता है जब वो उस भीड़ से बाहर आता है। The child wept more bitterly, वो लड़का बहुत तेज़ी से और चीखता है। Ever ever now and only cried, अब उससे पहले से भी ज़्यादा, और अब सिर्फ चिल्लाता है I want my mother, I want my father, मुझे मेरे अब्बू चाहिए, मुझे मेरी अम्मी चाहिए। ठीक है। The man try to soothe him, वो आदमी उसको जो है उसको शांत करना चाहता है। By taking him to the round about, उसको ले जा करके राउंड अबाउट के पास, राउंड अबाउट मतलब वो झूला जो भी दिखा है उस राउंड अबाउट के पास ले आता है, ये सोच कर के उसको जाकर वहाँ शांति होगी तो रोना कम कर देगा बच्चा। Will you have a ride on the horse, क्या तुम घोड़े पर सवारी करना चाहोगे? He gently asked as he approached the ring, जब वो रिंग के पास पहुँचता है और उसे नरमी से पूछता है कि तुम घोड़े की सवारी करोगे? The child throat tore into a thousand shrill sobs and only shouted, he only shouted, उसका गला जो है हज़ारों चीख और सिसके में बदल जाती है और चिल्लाता सिर्फ अकेले की बात, I want my mother, I want my father. ठीक है। The man headed, the man headed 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 towards the place where the snake charmer still played on the flute to the swaying cobra. वो आदमी अब भी चिल्लाता है और उस sorry the man headed towards, वो आदमी उसको ले जाता है उस जगह पर where the snake charmer still played, जहाँ पर अभी भी सपेरा बजा रहा था फ्लूट अपनी बीन को, टू द स्वेइंग कोबरा, उस नाचते हुए कोबरा के पास। Listen to that nice music, इस इस अच्छे म्यूजिक को सुनो बच्चे। ही प्लीडेड, उसने रिक्वेस्ट की। But the child shut his ears, लेकिन वो बच्चा अपने कानों को बंद कर लेता है विथ his fingers, अपने उंगलियों से, and shouted his double pitch strain, बहुत दुगनी आवाज़ से चीखता है, I want my mother, I want my father. The man took him near the balloons, thinking the bright color of the balloons would distract the child's attention and quieten him. वो आदमी उसको जो है बलून वाले के पास ले जाता है और ये सोचता है कि बलून जो है उसके डिस्ट्रैक्ट दैट चाइल्ड्स अटेंशन, बच्चे के तवज्जो को बदल देगा, अटेंशन को बदल देगा, उसको शांत कर देगा। Would you like a rainbow coloured balloon, क्या तुम्हें सतरंगी बलून चाहिए? ही परसुएसिवली आस्क्ड, वो उसको मनवाते हुए पूछता है। The child turn his eyes from the flying balloons, बच्चा अपनी आंखों को फेर लेता है उन उड़ते बलून के बलून से हटा लेता है, एंड जस्ट सॉब्ड, और सिर्फ सिसकी लेता है, want my mother, I want my father. The man still trying to make the child happy, वो आदमी अब भी इसको जो है खुश करना चाहता है। Bore him to the gate where the flower seller sat, उसको ले जाता है उस गेट के पास जहाँ पर वो फ्लावर बेचने वाला, फूल बेचने वाला बैठा था। Look, can you smell those nice flower, क्या तुम उन अच्छे फूलों की खुशबू सूंघ सकते हो? Would you like a garland to put round your neck, क्या तुम चाहते हो कि तुम्हें एक माला दे दिया जाए, तुम अपने गर्दन में इसको पहनो?
The child turned his nose, लड़का अपनी आंखों को, अपने नाक को हटा लेता है, अवे फ्रॉम द बास्केट, टोकरी से दूर कर देता है, एंड रिटरेटेड हिज सॉब्स, और अपने रिटरेटेड माने होता है रिपीटेड अगेन, है ना, बार बार दोहराना, इयादा करना, अपनी सिसकी में अपनी आवाज़ में चिल्लाता है, I want my mother, I want my father, मुझे मेरी माँ चाहिए और मेरे वालिद चाहिए। Thinking to the humour his desolation charge, disconsolate charge by a gift of sweet, वो चाहता है कि उसको जो है खुश किया जाए एक मिठाई को तोहफ़ा दे करके। The man took him to the counter, वो आदमी उसको जो है लेके जाता है काउंटर के पास, ऑफ द स्वीट शॉप, उस मिठाई वाले के पास ले आता है, मिठाई वाले काउंटर के पास ले आता है। What sweet would you like, कौन सा मिठाई तुम्हें पसंद है बच्चे, ही आस्क्ड, वो उससे पूछता है। The child turned his face, लड़का अपने चेहरे को घुमा लेता है, फ्रॉम द स्वीट शॉप, उस मिठाई की दुकान से, एंड ओनली सॉब्ड, और सिर्फ एक ही बात रट लगाता है सिसकी लेता हुआ, I want my mother, I want my father. So I hope you understood the story written by Mulk Raj Anand. ये बहुत ही अच्छी स्टोरी थी, आपको समझ में आया होगा कि वो बच्चा अब जो है कोई देने गिफ्ट क्यों नहीं कबूल कर रहा था। ठीक है, ये पांच क्वेश्चन हैं, you just think about it and write the answer of the questions. See again next time, next video.